बिहार में ट्यूशन पढ़ाने वाले सरकारी शिक्षकों पर हो सकती है सख्त कार्रवाई, K k Pathak ने जारी कर दिया निर्देश। बता दें कि बिहार शिक्षा विभाग ने निजी कोचिंग संस्थानों में कक्षाएँ लेने वाले सरकारी स्कूल के शिक्षकों पर शिकंजा कसते हुए इस प्रथा में शामिल लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला किया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K k Pathak ने एक जनवरी 2024 को राज्य भर के जिलाधिकारियों को लिखे पत्र में उन्हें अपने संबंधित क्षेत्र में सभी निजी कोचिंग संस्थानों में कक्षाएँ लेने वाले सरकारी स्कूल के शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई करने को कहा है। निजी कोचिंग संस्थानों के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। पाठक ने अपने पत्र में कहा है कि विभाग को शिकायत मिल रही है कि कुछ सरकारी स्कूल के शिक्षक अपने संबंधित क्षेत्रों में निजी कोचिंग संस्थानों में कक्षाएँ ले रहे हैं। पत्र में कहा गया कि इस प्रथा पर तुरंत रोक लगाने की जरूरत है। शिक्षा विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी के नाम न छापने की शर्त पर कहा कि इसे के बाद भी यदि कोई शिक्षक इस तरह की प्रथा में लिप्त पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ सख्त विभागीय कार्रवाई की जाएगी और गलती करने वाले निजी कोचिंग संस्थानों के खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई शुरू की जाएगी। विभाग ने राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को प्राथमिकता के आधार पर ऐसे शिक्षकों का ब्यौरा मुख्यालय को उपलब्ध कराने के लिए कहा है। जिला शिक्षा विभाग द्वारा संकलित एक नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार राज्य में पंजीकृत निजी कोचिंग संस्थानों की कुल संख्या बारह हजार सात सौ इकसठ है और उनमें नामांकित छात्रों की संख्या नौ लाख पंचानवे हजार पाँच सौ तैंतीस है। राज्य की राजधानी पटना में अधिकतम संख्या एक हज़ार सत्रह पंजीकृत कोचिंग, निजी कोचिंग संस्थान है। इसके बाद बेगूसराय में छः सौ छत्तीस, गया में छः सौ तेईस, पूर्वी चंपारण में छः सौ चार, पूर्णिया में पाँच सौ अंठानवे, समस्तीपुर में पाँच सौ इक्यासी पंजीकृत निजी कोचिंग संस्थानें हैं। जिसे जिले में पंजीकृत कोचिंग संस्थानों की संख्या सबसे कम है वहाँ वह है जहानाबाद, जहाँ चालीस हैं पंजीकृत निजी कोचिंग संस्थान। पत्र में कहा गया कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति बीएसईबी के निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार राज्य भर में कक्षा दस और कक्षा बारह दोनों के लिए प्रैक्टिकल और थ्योरी परीक्षा आगामी दस जनवरी से शुरू होगी। इसलिए संबंधित अधिकारियों को सलाह दी जाती है कि वे अपने उन स्कूलों में सभी शिक्षकों की उपस्थिति सुनिश्चित करें जहां वे तैनात हैं। शिक्षकों को छुट्टी देने की भी जांच करने की जरूरत है, पत्र में आगे कहा गया है। बीएसईबी परीक्षाओं के दौरान शिक्षकों को छुट्टी देने की भी जांच करने की जरूरत है। और उन्होंने कहा कि अधिकारियों को यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि किसी भी स्थिति में किसी स्कूल में तैनात कुल शिक्षकों में से दस प्रतिशत से अधिक एक समय में बोर्ड परीक्षा के दौरान छुट्टी पर न जाएं। बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर बार बार प्रयास के बाद इस मुद्दे पर अपनी टिप्पणी के लिए उपलब्ध नहीं हो सके। राज्य शिक्षा विभाग ने इससे पूर्व राज्य भर के जिलाधिकारियों को प्रत्येक सप्ताह में कम से कम दो बार सभी स्कूलों का निरीक्षण सुनिश्चित करने और अनुपस्थित शिक्षकों के लिए एक दिन का वेतन तुरंत काटने के निर्देश दिए थे। यह निगरानी एक जुलाई से शुरू हो गई है। अब देखते हैं कि इस आदेश का क्या असर होता है।